आप उनमें से हैं कि फेशियल हेयर को क्लीन करने के लिए हर 15 से 20 दिन पे पार्लर का चक्कर लगाती हैं, जाकर घंटों पार्लर में टाइम देती हैं, बहुत सारा पैसा खर्चा करती हैं, तो थोड़ा सा रुक जाइए। आज का एक खास वीडियो आपके लिए है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज के इस वीडियो में आप लोग के साथ एक ऐसी मैजिकल homeremedy शेयर कर रही हूँ जिसका कि यूज करके आप अपने फेशियल हेयर के ग्रोथ को काफ़ी ज़्यादा कम कर सकती हैं। नींबू तो आप लोग देख सकते हैं, लेकिन जो दूसरी इंग्रेडिएंट है ये फेशियल हेयर को तुरंत क्लीन कर देगा और उसके ग्रोथ को स्टॉप कर देगा। ये आपके अनचाहे बालों के लिए बहुत अच्छा है, बालों को क्लीन भी करेगा और उसके ग्रोथ पे भी काम करेगा। और इसका यूज मैं बहुत दिन से कर रही हूँ, जो कि फेशियल हेयर के ग्रोथ को पूरी तरह से स्टॉप कर दिया है। तो मैं सोची हूँ कि क्यों ना आप लोग को इसके बारे में बताया जाए, क्योंकि बहुत सारा कमेंट इस टॉपिक पे आता है कि दीदी मेरे फेस पे बहुत ज़्यादा बाल है, अपर लिप पे है, कनपट्टी के साइड में है, फोरहेड पे है, जो कि मैं इसको क्लीन करने के लिए threading कराती हूँ, लेकिन मेरा स्किन काफ़ी ज़्यादा लूज हो गया है, स्किन पे बहुत ज़्यादा दाना निकल जाता है जिसका कि दाग रह जाता है, ठीक नहीं होता है। तो आप कोई अच्छी सी homeremedy शेयर करिए जो नेचुरल हो। तो लीजिए फ्रेंड, आप लोग के लिए इस रेमेडी को मैं लेकर आ गई हूँ जो कि आपके काम आ सकता है अगर इसके बारे में पूरी जानकारी आप ले लेती हैं तो। हर किसी के चेहरे पे छोटे-छोटे रोएं जैसे बाल होता है, किसी के फेस पे थोड़ा बालों की ग्रोथ ज़्यादा होती है और किसी के फेस पे कम होता है, पर जो ये फेशियल हेयर होता है ना, खूबसूरती में दाग लगाने का काम करता है, हमें कहीं जाने का मन नहीं करता है। मेकअप करने के बाद उभर के आ जाता है, मतलब कि इसका परमानेंट इलाज क्या है यही हमारे दिमाग में चलता है कि इसे हम कैसे हमेशा के लिए ख़त्म करें। तो जी आपको परेशान नहीं होना है, इस वीडियो को देखिए और ये परमानेंट इलाज है, आप इसे बनाइए लगाइए, आपको बहुत अच्छा ये रिजल्ट देने वाला है। सबसे पहले हमें लेना है एक क्लीन बाउल और इसमें हम एक चम्मच ऐड किए हैं सादा नमक, जो कि हमारे किचन में है, रेगुलर बेस पे हम खाने में यूज करते हैं, तो एक चम्मच हम नमक लिए हैं। और दूसरी जो इंग्रेडिएंट है इसके बारे में मैं वीडियो शेयर कर चुकी हूँ, इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पे चेकआउट कर सकती हैं कि इस पानी को मैंने कैसे तैयार किया है, जो कि फेशियल हेयर को जड़ से साफ करने में मदद करता है। अगर आप फेशियल हेयर से परेशान रहती हैं ना, तो इस पानी को बना करके रख लीजिए, जो कि इस टाइम मेरा ये फेवरेट हो गया है और मैं ज़्यादा से ज़्यादा इसे इस टाइम यूज भी कर रही हूँ, जो कि बहुत अच्छा ये रिजल्ट भी दे रहा है। खास करके जिनका स्किन ऑयली है उनके लिए तो मतलब ये वरदान है। तो आप उस वीडियो को देखिए, जो तरीका बताए हूँ ना, सेम उसी तरीके से इस पानी को बना करके आप भी रख लीजिए। तो हम यहाँ पे एक चम्मच खाने वाला नमक लिए थे और एक चम्मच उस पानी को लिए थे और एक ही चम्मच इसमें हम गुलाब जल लिए हैं। जो गुलाब जल होता है ना, फेशियल हेयर के ग्रोथ को कम करता है, बालों को रिमूव करने में मदद करता है और वो जो पानी है ना, वो आपके ऑल स्किन प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म करेगा। गर्मियों में जो भी आपके फेस पे स्किन प्रॉब्लम होता है ना, सभी पे वो काम करेगा। उसकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि फेशियल हेयर को वो साफ करता है। उसमें जो भी इंग्रेडिएंट हम लिए हैं ना, वो फेशियल हेयर को हटाने में मदद करता है। इसमें हम नींबू का रस लिए हैं जो कि टोटल ऑप्शनल है। अगर आपके स्किन को सूट करता हो तो लीजिएगा, अदरवाइज आप इसे स्किप भी कर सकती हैं। वैसे नींबू के रस में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होता है तो सूट करता है आपके स्किन को, आप अपने फेस पे लगाती हो तो इसमें लीजिएगा, नहीं तो आप उसे स्किप कर दीजिएगा। अब इसमें हम ले रहे हैं एक चम्मच भर के बेसन। आप इसके जगह पे गेहूं का आटा भी ले सकती हैं, या तो आपके पास जौ का आटा मिल जाए तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। इसका रिजल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा फर्स्ट यूज में। और इसी तरीके से थिक ही इस रेमेडी को आपको तैयार करना है, पतला बिल्कुल भी मत करिएगा, उसके भी फायदे भी मैं आगे आप लोग को बताऊंगी। अब इसमें हम जो ले रहे हैं फ्रेंड वो है वैसलीन। जी हाँ, वैसलीन जो होता है ना वो हमारे स्किन को सॉफ्ट बना के रखता है, स्किन को ड्राई नहीं होने देता है। और इस टाइम का जो मौसम हो रहा है ना, स्किन बहुत ज़्यादा खुरदुरा खुरदुरा सा रहता है, स्किन की नमी सी गायब हो गई है। इसमें आप जब वैसलीन डालेंगी उसके भी फ़ायदे मैं आप लोग को बता दे रही हूँ। इतना आराम से ये जो पैक है निकलेगा ना, आप अपने स्किन पे इसे सुखाएंगी ना और मसाज करने की कोशिश करेंगी तो ये निकलेगा नहीं। तो वैसलीन होता है ना वो थोड़ा सा चिकना होता है, पेट्रोलियम जेली, तो आप इसमें आधा चम्मच वैसलीन लेकर के डाल दीजिएगा। और एक मेरा छोटा सा टिप्स है, आप इसे फॉलो करके देखिए, अमेजिंग रिजल्ट आपको मिलेगा। कोई भी आप घरेलू रेमेडी बना रही हैं अपने फेस पे लगाने के लिए, चाहे वो hair removal मास्क हुआ, फेस पे ग्लो लाने का कोई भी पैक हुआ, कुछ भी, तो उसे आप स्पून से अच्छे से मिक्स करिए दो से तीन मिनट का टाइम दे करके। ऐसा नहीं है कि दो बार स्पून को चलाए और मिक्स हो गया, जी नहीं, थोड़ा सा टाइम दे के मिक्स करेंगी ना तो जो भी इंग्रेडिएंट आप इसमें ली हैं वो सारा आपस में मिक्स होगा, और मिक्स होगा तो तुरंत आपके फेस पे रिजल्ट भी इसका दिखेगा। अभी तो मेरे फेस पे बालों की ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं है, तो मैं अपने हाथ पे लगा करके आप लोग को दिखा रही हूँ। मेरे फेस पे बाल नहीं है। एक टाइम था कि मेरे फेशियल हेयर भी थोड़ा ज़्यादा था, लेकिन इस टाइम पूरी तरह से ख़त्म हो गया है क्योंकि मैं नेचुरल चीज़ों का यूज करती हूँ। और मेरे हाथ पे भी बालों की ग्रोथ नहीं है, बहुत कम है, हल्का फुल्का है। तो आप लोग से हर बार यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि जितना हो सके नेचुरल चीज़ों का यूज किया करिए। पर आप लोग सबसे बड़ी गलती करते हैं कि वीडियो पूरा नहीं देखते हैं, पूरी जानकारी नहीं लेते हैं, आधा अधूरा ज्ञान लेके जाते हैं और बनाकर तुरंत लगाते हैं एक बार, सिर्फ एक बार, उसके बाद नहीं रिजल्ट मिलता है, आकर आप लोग कमेंट करना शुरू कर देते हैं।
तो देखिए, आधा अधूरा ज्ञान लेके जाएंगी तो आपकी स्किन के लिए अच्छा नहीं है। पूरी जानकारी लीजिए, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, रेगुलर बेस पे कंटिन्यू कोई भी homeremedy कुछ टाइम करिए, उसके बाद नहीं रिजल्ट मिलता है तब आप लोग बताइएगा कि ये काम नहीं किया। पर एक बार यूज करने के बाद कमेंट आप लोग ना किया करें। मैं नेचुरल चीज़ों का ही यूज करती हूँ और आज से नहीं, बहुत टाइम से, तो ये बहुत अच्छा काम करता है। आप लोग से हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि इसे बनाइएगा, लगाइएगा। तो अभी हम इसे अपने स्किन पे लगा लिए हैं, लगाकर इसे आपको छोड़ देना है पंद्रह मिनट के लिए, ठीक है जी। पंद्रह मिनट छोड़ेंगे तो स्किन पे मतलब कि चालीस से पचास परसेंट सूख जाएगा। सूखने के बाद जब आप मसाज करेंगी ना, इसमें नमक है, नमक जो है ना स्क्रब का काम करेगा। तो अच्छे से आप जब मसाज करेंगी ना तो बालों को तोड़ने में मदद करेगा नमक। नमक में जो बहुत सारे ऐसे गुण होते हैं ना, वो फेशियल हेयर को जड़ से रिमूव करते हैं। तो बहुत अच्छा ये घरेलू उपाय है और ख़ास करके इसे मैं यूज करती हूँ पर्सनली, ये मेरा फेवरेट है। तो आपको ऐसा लगता है कि ये काम करेगा तो आप इसे बनाइएगा, लगाइएगा, आपको बहुत अच्छा ये रिजल्ट देगा। एक और मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है आप लोग से कि अगर ये वीडियो आप लोग को थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक करके अपने फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। हर एक वीडियो में आपको कुछ ना कुछ यूनिक और अलग देखने को मिलता होगा, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को सपोर्ट करिए। कोई भी कमी आप लोग को दिखता हो कमेंट करके बताइए। इसे लगाकर आप बीस मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा मसाज करके। स्किन को जब धुलेंगी तो इस तरीके से आपका स्किन तुरंत फेयर दिखेगा, साफ लगेगा, क्योंकि स्किन पे जितना भी मैल होगा ना वो भी साफ हो और काफ़ी हद तक ये फेशियल हेयर को भी क्लीन करेगा। वैसे मेरे हाथों पे बालों की ग्रोथ नहीं है, बहुत कम है, हल्का फुल्का है। इसे लगाने के बाद स्किन बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है, जिस तरीके से बच्चों का स्किन होता है ना, सेम उसी तरीके से हो जाता है। बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है। और बेसन बहुत पुराने ज़माने से यूज होता आ रहा है फ्रेंड। दादी और नानी इसका यूज करती थी, इसका उपटन तैयार किया जाता था, फेस वॉश बनाया जाता था, फेस पैक का यूज किया जाता था। और आज के ज़माने में हमारे पास इतना टाइम ही नहीं होता है कि इस तरह का घरेलू फेस पैक हम बनाएं और लगाएं। और आजकल के जो लोग हैं ना, वो नेचुरल चीज़ों पे विश्वास भी नहीं करते हैं, क्योंकि उनको इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए। तो जो नेचुरल चीज़ें होती है इंस्टेंट रिजल्ट कभी भी आपको नहीं देगी। इसके लिए थोड़ा आपको मेहनत करना पड़ेगा और थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। अगर ये थोड़ा सा बच जाता है ना, ये पेस्ट आप बनाई हैं, थोड़ा सा बच जाता है तो फिर आप इसे रख दीजिएगा, नेक्स्ट टाइम आप इसे यूज कर लीजिएगा। और इस पानी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पे चेकआउट कर सकती हैं और इसे बना करके रख लीजिए। ये आपके स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।